बातों बातों में बारह बज गए। मैं नहाकर आती हूँ, अभी तुलसी का फोन आ जाएगा। मैं हड़बड़ाती हुई बाथरूम की ओर भागी। माँ के संग नाश्ता करने बैठी थी पर नाश्ते से ज़्यादा हम माँ बेटी ने बातों से पेट भरा था। माँ पापा इस बार लंबे समय के बाद आए थे। पापा तो हमेशा की तरह आते ही किताबें पढ़ने और टीवी देखने में व्यस्त हो गए थे। कहीं भी चले जाओ उन्हें हमेशा से अपनी यही दिनचर्या पसंद रही है, पर इसमें हम माँ बेटी को गप्पे लड़ाने के लिए पर्याप्त समय मिल जाता है। नहाकर तैयार ही हो रही थी कि तुलसी का फोन आ गया। मैं देर तक उससे बातें करती रही। माँ को उगते देखा तो मैं जल्दी जल्दी बात खत्म कर उसके पास लौट आई। क्या बातें चल रहा था माँ बेटी के बीच? तुलसी को कुछ परेशानी है, ऐसा तुम लोगों की बातों से लगा। परेशानी किस घर में नहीं होती माँ, अभी तो खैर उसके ऑफिस की समस्या थी। अपने ईर्ष्यालु सहकर्मियों से परेशान है वह। काम पड़ने पर मदद भी तुलसी से ले लेंगे और पीठ पीछे उसके खिलाफ बॉस के कान भी भरेंगे। मैंने तो सुझाया था कि कंपनी चेंज कर ले, पर फिलहाल ऐसा हो नहीं पा रहा है। फिर फिर क्या? मैंने तो उसे समझाया है, अपने काम से काम रख, किसी के कहने सुनने की ज़्यादा परवाह न करे, सच्चाई सामने आते ही है। हाँ सही है। वैसे ससुराल के सब ठीक चल रहा है उसके? अब नई नई शादी में थोड़ा बहुत एडजस्टमेंट तो सभी को करना ही पड़ता है माँ। मैंने उसे बताया, हमें तो शुरू में साड़ी पहनकर सिर ढककर रखना होता था। अरे हमें तो हाथ भर का घूंघट काटकर चूल्हा चौका करना होता था। खैर गए वो जमाने। अब यह सब कौन करता और करवाता है। हाँ नहीं करता, पर थोड़ा बहुत लिहाज रख लेने में कोई हर्ज नहीं है। मान गई। हाँ समझाने पर मान जाती है, यह उसमें बहुत अच्छी बात है माँ। अब एक आंगन में बोया पनपा पौधा उखाड़ कर दूसरे आंगन में रोप दिया जाए तो एक बारगी तो मुरझाएगा ही। वहां के वातावरण के अनुकूल ढलकर फिर से पनपना मुश्किल तो ही तो है ही। दामाद जी के तो सामंजस्य बैठ गया है ना? शुरू में तो उस उसमें भी दिक्कत आई थी माँ बताती थी हम दोनों के स्वभाव में जमीन आसमान का अंतर है। एक नॉर्थ पोल है तो दूसरा साउथ पोल। आप में और पापा में तो कोई टकराहट होती ही नहीं है। हम तो बात बात पर लड़ते हैं। मैंने समझाया था, हमारी तीस वर्षों की गृहस्थी है, तुम्हें तो अभी तीस दिन हुई हुए हैं। हमारे जमाने में तो जिस खूंटे से बांध दिया जाता था वहीं गुजारा करना होता था, मन मिले चाहे न मिले। माँ ने ठंडी आह भर सांस भरकर वार्तालाप को विराम लगा दिया था। जीवन के उतार चढ़ाव के साथ कालचक्र का पहिया इसी तरह सरकता रहा। लंबी बीमारी के बाद पापा के निधन ने हम सभी को तोड़ दिया था। इसी बीच तुलसी के पांव भारी होने की खबर आई तो मन को उत्साहित हो उठा। मुझसे अपनी छोटी से छोटी समस्या शेयर करने का उसका सिलसिला जारी था। बहुत उल्टियाँ होती है मम्मा, कुछ खाने को मन नहीं करता। डॉक्टर की बताई दवाइयाँ लेती रह और जो अच्छा लगे थोड़ा थोड़ा खाती रह। अभी तो लंबे समय तक ऑफिस भी जाना होगा।
शारीरिक व मानसिक तरह की थकान होगी तो आराम भी करना और तनाव मुक्त रहना, सब अच्छा होगा। मैं बड़े उत्साह से तुलसी की डिलीवरी की तैयारी करने लगी थी, लेकिन इधर मेरी अपनी तबीयत गड़बड़ाने लगी थी। थकान, बदन दर्द, अनियमित रक्तस्राव ने हाल बेहाल कर दिया था। डॉक्टर ने मेनोपॉज फेज बताया, जो मुझे लग भी रहा था। तुलसी डिलीवरी के लिए आई तो मेरा उतरा चेहरा देख हैरान रह गई। मैंने उसे आश्वासन करा कराना चाहा, मेनोपॉज के दौरान थोड़ा बदन दर्द, थकान, मूड स्विंग आदि हो ही जाती हैं। यह भी जिंदगी का एक दौर है जो गुजर जाएगा। वो मुझे मालूम था है मम्मा, पर आपने कभी जिक्र ही नहीं किया कि आप इतनी तकलीफ से गुजर रही हैं। लगभग रोज ही तो हम बातें करते हैं। अच्छा नानी को तो पता है आपकी तबीयत के बारे में? अरे नहीं, उन्हें कौन परेशान क्यों परेशान करूं? मेरे ना तेरे नाना के जाने के बाद वो वैसे ही बहुत उदास और परेशान रहती है। और तू भी परेशान मत हो, बच्चे पर गलत असर पड़ेगा। मैंने प्यार से उसके गाल थपथपा दिए तो वह जबरन मुस्कुरा दी। एक दिन मुझे देर रात रक्तस्राव शुरू हुआ तो सवेरे उठ नहीं पाई, पूरा शरीर टूट रहा था। तुलसी मेरे और सुधीर के लिए चाय बनाकर लाई। पहला घूंट पीते ही सुधीर ने चाय की तारीफ की। सप्ताह भर में ही चुस्त दुरुस्त होकर मैं फिर से तैयारियों में लग गई थी। फिर नियत समय पर जब नन्हा सा नाती गोद में आया तो परिवार भर में खुशी की लहर दौड़ गई। बधाइयों के फोन पर फोन आने आ रहे थे। वीडियो कॉल पर बच्चे को देखने दिखाने की होड़ सी लगी हुई थी। माँ प्यार प्यारे से नाती को देखकर फूली नहीं समा रही थी। पर नानी बन गई हूँ मैं। मन को हर कर रहा है उड़ मन कर रहा है उड़कर वहाँ पहुँच जाऊँ और छुटकू को गोद में लेकर चूम लूँ, पर शरीर अब साथ नहीं देता। मेरी ओर से सब मिठाई खा लेना तुलसी, तू तो नहीं खा सकती, दामाद जी को खिला दे। तुलसी और नन्हे सोनू की देखरेख में हम दोनों ही अपनी सारी तकलीफें और परेशानियां भूल गए थे। यहाँ तक कि तुलसी दो माह बाद उसे लेकर ससुराल भी चली गई। फिर भी मैं अभी तक उसी की ज़िंदगी जी रही थी। हर थोड़ी थोड़ी देर में वीडियो कॉल, मैसेज करती रहती, मालिश हो गई, सोनू दूध पी रहा है बराबर। सवेरे आंख खुलते ही दिमाग में पहली बात यही सब आता। सुधीर ने ही समझाया था कि वहाँ है उसे ढेरों संभालने वाले, फिर मैटरनिटी लीव समाप्त होने पर उसे ऑफिस भी जाना पड़ेगा, तो अभी से आदत हो जाने दो। बा, बाद में बात मेरे समझ आ गई थी। मैंने फ़ोन मैसेज भेजने कम कर दिए, पर चिंता तो बनी ही रहती थी। सोनू के बड़े होने के साथ साथ तुलसी की व्यस्तता बढ़ी तो मुझसे संवाद भी कम तर होता चला गया। उसकी व्यस्तता और जिम्मेदारियां समझते हुए मैंने भी इसे सामान्य तौर पर ही लिया। इधर माँ की तबीयत नासाज रहने लगी तो मेरा उसके पास जाना आना बढ़ गया। इस दिनों भी मैं माँ के पास ही आई हुई हूँ। दुनिया जहान की बातें करती हम माँ बेटी की बातों में लगभग रोज ही सोनू का जिक्र छिड़ जाता है। अब तो काफी बड़ा हो गया होगा, फोटोज वीडियोज में खूब शरारतें करता नजर आता है। माँ ने कहा, अब तो लंबे समय से मैं भी उसे मोबाइल पर ही देख रही हूँ। तुलसी और दामाद जी दोनों का ही ऑफिस वर्क बहुत बढ़ गया है तो आने का हो ही नहीं पा रहा है। दिल छोटा मत कर, नई टेक्नोलॉजी का लाभ उठा, चल वीडियो कॉल लगा उसे। आज तो संडे है, सब घर पर ही होंगे, फोन पर ही उसकी अठखेलियां देख लेंगे। माँ ने कहा तो मैं तुरंत तुलसी को वीडियो कॉल लगा दिया। वह मेरी और माँ की कुशल क्षेम पूछ ही रही थी कि पास ही लेटा सोनू की सोनू भी मोबाइल में झांकने लगा। तुलसी ने उसे गोद में उठाया तो मेरी नज़र उसके हाथ पर पड़ी। अरे यह सोनू के हाथ में क्या हुआ? पट्टी कैसे बंधी है? खेलते वक्त गिर गया था, चोट आई है। कब की बात है? मैंने व्यग्रता से पूछा। दो तीन दिन हो गए हैं। अरे तू अब बता रही है, वो भी मेरे पूछने पर। अब ठीक है मम्मा, कोई चिंता की बात नहीं है, एक दो दिन में पट्टी खुल जाएगी। फिर भी बताना तो चाहिए था ना। मैं नाराज हुई तो तुलसी माँ से बात करने लगी, आपके घुटनों का दर्द कैसा है नानी? फिजी फिजियोथेरेपी चल रही है या बंद कर दी? मेरा मुंह फुला हुआ ही देख उसने कुछ देर माँ से बात कर फोन रख दिया। क्या हुआ, क्यों इतनी नाराज है उससे? माँ ने बात समाप्त होने के बाद मुझसे पूछा। नहीं, आपने ऐसे कैसे आजकल आप बातें छुपाने लगी है माँ। घर बदल जाए, समय बदल जाए, कोई बात नहीं, दुख होता है जब कोई अपना बदल जाए। कुछ समय पूर्व दामाद जी की भी तबीयत बिगड़ी थी, हमें भनक तक नहीं लगने दी उसने। हालांकि दो तीन महीने में ही उन्हें पहले से बेहतर नौकरी मिल गई थी। तब बातों बातों में एक दिन बताया उसने, हम क्या करते इतने पराये हो गए हैं उसके लिए? माँ पहले कैसे छोटी छोटी बातें शेयर कर, करा करती थी। ऐसा लगता था शादी करके सिर्फ भौतिक रूप से विदा हुई है, दिल से तो अभी भी यही है, पर अब तो सचमुच पराई हो गई है। दुख और आवेश में मेरा स्वर भीग उठा था। पराई नहीं, परिपक्व हो गई है, शेयर नहीं केयर करना सीख गई है हमारी लाडली। बढ़ती उम्र और अनुभव के साथ साथ जैसे तू मेरी माँ बनती जा रही है, वैसे ही वह तेरी माँ बनती जा रही है। मैं हस्तप्रत सी माँ को निहार रही थी। दोस्तों, आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब।